लंबी आस्तीन का डिजाइन बनाने के लिए हमने एक लंबा सा चौड़ा सा कपड़ा लिया है। कपड़े की लंबाई हमने 12 इंच ली है और कपड़े की चौड़ाई हमने साढ़े छः इंच ली है। कपड़े पे इस्त्री की सहायता से हमें बाकरम को ऐसे चिपका देना है। अब हम छः इंच की लंबाई पे टिक लगाएंगे। तो ऐसे हमें छः इंच की लंबाई नापनी है और यहाँ पे टिक लगा लेना है। टिक लगाने के बाद अब हम हल्का सा गोल शेप में ऐसे लाइन अप करेंगे। जिस शेप में हमने लाइन अप किया है बिल्कुल उसी शेप में हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। ये देखिए, ऐसे हमने इसकी कटिंग कर ली है। कटिंग करने के बाद अब हम इसे फोल्ड करके उल्टा करेंगे और जिस शेप में हमने इसकी कटिंग की है बिल्कुल उसी शेप में हमें इसके ऊपर सिलाई चला लेनी है। यहाँ से धागे को कट करते हुए अब हम कपड़े को सीधा करेंगे। कपड़े को सीधा करने के बाद अब हमें इसमें डिजाइन बनाने के लिए ऐसे ढेर सारी डोरी की कटिंग कर लेनी है। अगर आपको डोरी बनाने नहीं आती है तो डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी गई है। डोरी की लंबाई हमने तीन इंच ली है। ये देखिए, डोरी की लंबाई हमने तीन इंच ली है। अब हमें एक कागज़ लेना है। कागज़ के ऊपर हमें इस कपड़े को ऐसे लगाना है और जिस शेप में हमने इसकी कटिंग की है बिल्कुल उसी शेप में लाइन अप कर लेना है। यहाँ से ऐसे लाइन अप करने के बाद यहाँ पर भी टिक लगा लेंगे और किनारे की साइड से हम एक्स्ट्रा कागज़ को कट कर लेंगे। यहाँ से जिस शेप में हमने लाइन अप किया है अब उसी शेप में हमें ऐसे इसके ऊपर डोरी को ऐसे फोल्ड करके लगाना है। ये देखिए, लाइन के ऊपर डोरी को हम ऐसे फोल्ड करके लगाते जाएंगे और इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं। हम डायरेक्ट कपड़े पे भी डोरी को ऐसे लगाकर सिलाई कर सकते थे, लेकिन डबल डबल सिलाई चलाने पे हमारे डिज़ाइन पे परफेक्ट फिनिशिंग नहीं आएगी। तो ये देखिए, अब हमें डोरी को ऐसे लगाना है। एक बार हमने सिंपल सिंपल डोरी को ऐसे लगाया, फिर से हमें उसी डोरी के बीच बीच में अब गोल शेप वाली ऐसी डिज़ाइन बना लेनी है। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद अब हमारा ये वाला जो कपड़ा है इसे हम यहाँ पर ऐसे लगाएंगे, फिर इसके नीचे हम ये वाले कपड़े को लगाएंगे। ये देखिए, ऐसे हमें लगा देना है। अब जिस शेप में हमारा डिजाइन है बिल्कुल उसी शेप में हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे।
इस तरीके से आप अपने डिजाइन में परफेक्ट फिनिशिंग ला सकते हैं। अब यहाँ से धागे को कट कर लेंगे और पीछे की साइड से हम कागज़ को निकाल लेंगे। डिजाइन के आगे की साइड में हमारा कागज़ है तो वहाँ से भी हमें कागज़ को ऐसे निकाल लेना है। कागज़ को निकालने के बाद अब हमें आस्तीन के कपड़े को लेना है। तो ये रहा हमारा आस्तीन का कपड़ा। आस्तीन की लंबाई हमने 20 इंच ली है, जो कि फुल साइज है। और नीचे की साइड से हमने आस्तीन की चौड़ाई एक साइड से साढ़े ग्यारह इंच ली है। तो आपको इसका डबल लेना है क्योंकि हमने कपड़े को फोल्ड किया था। कपड़े को ओपन करते हुए हम ऐसे इसमें छोटे-छोटे चूनट बना लेंगे। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। अब हमें इस चूनट वाले डिजाइन को इसमें ज्वाइंट करना है। तो ये देखिए, यहाँ पर हम चूनट वाले डिजाइन को ऐसे लगाएंगे और इसके किनारे की साइड में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। सिलाई चलाते समय कपड़े को आपको टाइटली खींचना है। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, हमारा वन साइड का डिजाइन बहुत ही सुंदर लग रहा है, जो कि हमने डोरी की शेप में बनाया है। लेकिन इसे और भी प्रिटी बनाने के लिए अब हमें इस डिजाइन में मोती को लगाना है। तो फ्रेंड, सुई धागा की मदद से हम डिजाइन में मोती को ऐसे लगाएंगे। ये देखिए, बीच-बीच में हमें मोती को ऐसे लगा देना है। इस डिजाइन को आप सूट के बाजू में भी बना सकते हैं और ब्लाउज के बाजू में भी बना सकते हैं। डोरी वाले डिजाइन में हमें मोती को ऐसे लगाते जाना है। इस तरीके से आप इस लाइन को इजीली कंप्लीट कर लेंगे। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को अच्छे से लॉक कर देंगे। तो पीछे की साइड से हमें धागे को अच्छे से लॉक कर देना है। ये देखिए फ्रेंड, हमारा मोती वाला लाइन कंप्लीट हो चला है। डिजाइन में मोती को लगाने के बाद हमारा डिजाइन और भी सुंदर लग रहा है। अब हम कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे और इसके किनारे की साइड में सिलाई चला लेंगे। यहाँ से धागे को कट करते हुए अब हम कपड़े को सीधा कर लेंगे। और फ्रेंड, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो ये देखिए फ्रेंड, एक साइड से हमारा डिजाइन ऐसे दिखेगा और बीच के साइड से हमारा डिजाइन कुछ इस तरीके का दिखेगा। ये देखिए, वन साइड वाला डिजाइन आएगा हमारे बीच के साइड से। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए डिजाइन के साथ। Thanks for watching my video.